लोगडाउन 3 में किंदर सरकार के द्वारा लोगों की सहूलियत को देखते हुए राहत दी गई है लोगों ने सोचल डिस्टेंसिंग का भी ध्यान रखते हुए खरीदारी कर रहे थे वहीं 42 दिनों के बाद दुकानों को खोलने की अनुमती मिलने के बाद दुकानदार भी काफी खुश नजर आए देश के विभिन्न क्षेत्रों में रोजगार की तलाश में गई प्रवासियों को भी अब सरकार ने लोगडाउन तीन में उन्हें घर पहुंचाने की कवैच शुरू कर दी है बागेश्वर में देहरादून से दो बसों में 69 प्रवासियों को बागेश्वर पहुंचा गया है यहां स्वास्त विभाग द्वारा सभी की स्क्रीनिंग कर उनकी मेडिकल जांच की जा रही है इसके बाद सभी यात्रियों को 21 दिनों के लिए होम क्वारंटीन किया जाएगा पंजाब केसरी टीवी के लिए बागेश्वर से जगदी शुपाध्या की रिपोर्ट